नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं math and magic YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा दसवीं के जो बिहार बोर्ड के द्वारा जो मॉडल पेपर जारी किया गया उसका आज हम लोग सोल्यूशन करने वाले हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग को पता होगा कि एक से लेके सौ तक का ऑब्जेक्टिव प्रश्न इस बार दिया गया है, तो उसको सभी को एक से लेके सौ तक के ऑब्जेक्टिव प्रश्न को हमने बिल्कुल आसान तरीका, आसान भाषा में हल करके बताए हैं। तो वीडियो को जरूर जाके देख ले यदि नहीं देखे हैं। साथ ही दूसरा वीडियो हमने बनाया एक से लेते लेकर तीस तक के सभी लघु उत्तरीय प्रश्न, जो कि शॉर्ट टाइप के प्रश्न होते हैं, मतलब दो नंबर वाला प्रश्न होता है। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, जो लॉन्ग प्रश्न पूछे जाते हैं, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, एक से ले मतलब इसमें जो आठ प्रश्न पूछा गया है, ठीक है, तो आठों प्रश्न का आज इसी वीडियो में हम लोग हल करेंगे, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। और पहला सवाल आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे ग्राफ वाला, और जैसा कि आप लोग को पता है ग्राफ वाला सवाल आना ही आना है, नेसेसरी है कि एक सवाल ग्राफ वाला पूछा जाता है, इसलिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे तो बेटर तरीका से आप लोग को सिखाएंगे किस तरह से आप अपने बोर्ड एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, देख लेते हैं इकतीस नंबर का सवाल। तो देखिए यहाँ पे इकतीस नंबर सवाल में देखेंगे तो दे रखा है ग्राफीय विधि से हल करें। तो ग्राफीय विधि से हल करेंगे इसको, तो यहाँ पे दो इक्वेशन दे रखा है, ठीक है। चलिए इसको स्टार्ट ही कर लेते हैं यहाँ से। यहाँ पे क्या दो इक्वेशन दे रखा है, यहाँ पे देखेंगे पहला इक्वेशन दे रखा है five x minus three y minus seven equal zero, और दूसरा इक्वेशन इस साइड हम लिख लेते हैं x plus four y minus six equal zero. तो आइए इसको हल करते हैं। आप लोग को पता होगा कि ग्राफ विधि हल करने के लिए हम लोग को x और y का मान निकालना पड़ता है। या तो आप x का मान कुछ रख के y का मान निकाल लीजिए, या y का मान रख के कुछ x का मान निकाल लीजिए। तो बिल्कुल आसान तरीका है इसको निकालने के लिए। उससे पहले यहाँ पे दो डब्बा बना लेंगे, टेबल जिसको बोल सकते हैं आप लोग। यहाँ पे इस तरह से डब्बा बनाइए और कम से कम दो मान निकालना है, ठीक है। तो यहाँ लिख लेते हैं x और यहाँ लिख लेते हैं y, दोनों इक्वेशन से मान निकालना है, ठीक है। यहाँ पे x और यहाँ पे y, यहाँ पे दो मान निकाल लेते हैं। तो कैसे निकालेंगे देख लीजिए। इक्वेशन, पहला इक्वेशन दे रखा है, इधर से हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक है। Five x minus three y minus seven equal zero. अब यहाँ पे आप लोग को मानना पड़ेगा, कुछ भी मान सकते, ठीक है। x का मान मान लेंगे तो y का मान निकल जाएगा, y का मान मानेंगे तो x का मान निकल जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पे हम एक इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। देखिए five x minus three y, अब इस माइनस सेवन को बराबर किस साइड भेज देंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस सेवन हो जाएगा, हो जाएगा ना, तो बिल्कुल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम y इक्वल कुछ भी मान लेते हैं, हम ऐसा करते हैं y इक्वल एक मान लेते हैं पहले, ठीक है। Y इक्वल जब एक मानेंगे तो इस इक्वेशन में y इक्वल एक दीजिए, तो five x minus three y की जगह पे क्या देंगे, एक देंगे, गुने एक बराबर सात। तो यहाँ पर आ गया फाइव एक्स माइनस तीन गुने तीन बराबर सात। आगे देख लीजिए पाँच एक्स इस जो है माइनस थ्री जो है बराबर किस साइड भेज दीजिए, ठीक है। बराबर किस साइड भेजेंगे तो प्लस माइनस में है तो प्लस में हो जाएगा थ्री। तो यहाँ पे फाइव एक्स यहाँ पे फाइव एक्स बराबर क्या हो जाएगा, सात तीन दस, तो पाँच दूने का दस, तो एक्स इक्वल क्या निकल के आ गया, दो निकल गया। तो हमने y इक्वल एक हम रखा तो x का मान निकल गया दो, तो यहाँ पे डब्बे में भर लेंगे, y का मान एक रखे थे तो x का मान निकल गया दो, तो एक तो निकल गया। इसी तरह से आप लोग को निकालना है। देखिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करेंगे कि बटे में ना आए, ठीक है, बटे में यदि मान आ जाता है तो ग्राफ में काटने में मज़ा नहीं आएगा, हम ग्राफ में भी काट के दिखाएंगे, ठीक है। फिर दूसरा बार हम कुछ और मान लेते हैं, देखिए पहले इक्वेशन लिख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे y इक्वल माने ही थे, अब यह x इक्वल मान ले, ठीक है। तो यहाँ पे हम x इक्वल मान लेते हैं, क्या मानते हैं, माइनस एक मान लेते हैं, ठीक है, माइनस एक मान लेते हैं। तो क्या इक्वेशन था, five x minus three y equal seven, यही था ना, तो बिल्कुल समझिए। तो यहाँ पे फाइव गुने माइनस एक हो जाएगा, माइनस थ्री वाई बराबर सात, ठीक है। जल्दी जल्दी इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर आ जाएगा माइनस का फाइव, ठीक, माइनस का फाइव माइनस थ्री वाई बराबर सात, ठीक। तो यहाँ पे देख लीजिए, माइनस थ्री इधर रह जाएगा और ये माइनस फाइव को इस साइड भेज दीजिए, माइनस फाइव को इस साइड भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, सात पाँच बारह हो जाएगा, इस तरह से सात पाँच बारह, तो माइनस थ्री वाई बराबर क्या हो जाएगा, बारह, तीन चौके बारह, तो y इक्वल क्या आ गया, माइनस चार, क्योंकि ये माइनस में था, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना है, ये ध्यान रखना, जब माइनस एक रखे तो माइनस चार आ गया। चलिए यहाँ डब्बा में भरेंगे, माइनस एक रखे तो माइनस चार प्राप्त हुआ। उसी तरह से सेम हम इस इक्वेशन को भी सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे जो इक्वेशन दे रखा है x plus four y minus six equal zero, तो ऐसा करते हैं हम लोग इसको हल कर लेते हैं। पहले एक्स प्लस फोर वाई, ये माइनस सिक्स को इस साइड भेजते हैं, बराबर की इस साइड भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, माइनस में है तो प्लस में हो गया। अब माना कि x बराबर कुछ मान लेते हैं, माना x बराबर दो, ठीक है, तो x के जगह पे दो रखेंगे, प्लस दो फोर वाई बराबर सिक्स, तो यहाँ पर हो जाएगा फोर वाई, ये दो को इस साइड भेज दीजिए, इस साइड भेजेंगे तो क्या होगा, छः माइनस दो, तो फोर वाई बराबर निकल के गया, यहाँ पे छः में से दो घटेगा तो क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, चार चार कट जाएगा, तो y बराबर निकल के आ गया एक, एक आ गया। तो यहाँ पे लिख देंगे जब हमने x इक्वल दो माना, दो माना तो y इक्वल मान निकल गया एक। आइए आगे देख लेते हैं, इसी समीकरण में हम लोग इसका y का मान रख लेते हैं, यहाँ पे लिखेंगे माना y इक्वल जीरो, आप कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है, बस बटे में ना आना चाहिए तो ज़्यादा लफड़ा लग जाता है बटे में, ठीक है, इसलिए ध्यान देंगे। तो y इक्वल जीरो मानेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे फिर x प्लस फोर वाई बराबर सिक्स था, तो x के जगह x प्लस फोर, यहाँ पे है फोर, y का मान कितना है जीरो, तो जीरो रखिए, ठीक है, बराबर सिक्स घेर दिए। तो x प्लस ये जीरो तो जीरो ये हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, तो x बराबर सिक्स से आ गया। इसको गुना करेंगे तो क्या जी कुछ आएगा, जीरो नहीं आ जाएगा, इसलिए x बराबर क्या छः हो गया। मतलब x इक्वल जब हमने जीरो रखा तो y का मान निकल गया सॉरी y equal जब हमने जीरो रखा तो x का मान निकल गया छः। बिल्कुल इस चीज़ को आप लोग देख सकते हैं, होगा तो आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए अब हम इसको ग्राफ पे लेके चलते हैं और ग्राफ पे आपको समझाने की कोशिश करते हैं किस तरह से ग्राफ खींचा जाता है। इसी इक्वेशन दोनों को सॉल्व कर लेना है, दो डब्बा बना लेना, डब्बा में एक्स और वाई का मान भर देना, उसके बाद आना है ग्राफ पेपर पे। आप लोग को ग्राफ पेपर बोर्ड में एग्जाम में जो है आप लोग को उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है। तरह का आप लोग का वहाँ पे ग्राफ पेपर देखने को मिलेगा। यहाँ पे सबसे पहले आप लोग देख लेंगे इस दोनों टेबल में सबसे बड़ा डिजिट कितना बड़ा है, छः है, तो उतना बड़ा यहाँ पे एक रेखा खींच लेंगे, दो प्लस टाइप का। हम आपको बताते हैं किस तरह से खींचना है। इस तरह से आप लोग को रेखा खींच लेना, उसके बाद इधर साइड लिख लेना है एक दो तीन चार पाँच छः, जहाँ तक है वहीं तक लिख लेंगे, ठीक है। छः हो गया, छोड़ देंगे। फिर इधर लिखेंगे एक दो तीन चार पाँच और ये रहा छः, ठीक है। दिखाई पड़ रहा है आप लोग को। ये साइड जो होता है माइनस वाला हो जाता है, जो माइनस में होगा इधर साइड लिखेंगे, ठीक है। इधर भी लिख लेंगे। फिर एक दो तीन चार पाँच और ये रहा छः, ठीक, यहाँ तक लिख देंगे। फिर ऊपर भी हमको नंबर लिखना है, एक दो तीन चार पाँच और ये रहा छः, लिख दिए। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। अब आइए उसको सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए x का मान ऊपर वाले इक्वेशन में देखिए यहाँ पे मैंने लिख लिया x का मान दो। चलिए x का मान कहाँ पे है, दो, यहाँ पे है ना दो, तो इसको इंडिकेट कर लेते हैं। यहाँ पे हम रेड पेन से कर देते हैं ताकि आप लोग को दिखाई पड़े, यहाँ पे कर दिए, ठीक। आगे देख लीजिए y का मान एक, तो y का मान यहाँ पे हो गया एक, तो इसका जो है ये पॉइंट मिलन पॉइंट कहाँ हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, ये x का। अब देखिए दूसरा जो दे रखा है, पहले माइनस एक दे रखा है, यहाँ पे माइनस एक हो गया, उसके बाद माइनस चार दे रखा है, माइनस चार दे रखा है तो यहाँ पे हो जाएगा ना बाबू, यहाँ पे माइनस एक और माइनस चार तो यहाँ हो गया, या बोला जाए तो ये वाला, ये माइनस है ना, इधर वाला भी माइनस में होता है, तो मानिए ये वाला माइनस एक है वाई एक्स पे, इसको वाई लिखे, इसको वाई लिखे, वाई डैश, ये एक्स डैश हो गया और ये वाई डैश हो गया, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान देना। तो एक्स में कितना था माइनस एक, तो यहाँ पे माइनस एक हो गया सॉरी, और यहाँ पे माइनस चार, यहाँ पे है ना तो माइनस चार, तो इसका कट पॉइंट कहाँ हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा, ठीक। तब इस रेखा को खींच देंगे। तो यहाँ पे हम, मेरे पास स्केल नहीं है, थोड़ा खो गया है, तो इसके लिए ध्यान देना है। तो ये हो गया आपका कट पॉइंट यहाँ मिल गया है, तो ये रेखा सीधी सीधी यहाँ से यहाँ तक मिला देंगे, दोनों का मिलन पॉइंट मिला देंगे, ठीक। इस तरह से आप लोग को रेखा खींच लेना, थोड़ा सा गड़बड़ा गया है, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग इस चीज़ को समझ सकते हैं। चलिए आगे देख लीजिए, दूसरा इक्वेशन में दे रखा है एक्स का दो, एक्स का दो, वाई का एक, दोनों का तो एक ही हो गया, यहाँ पे ये मिलन पॉइंट हो गया। सो इसको सीधा यहाँ से मिलाना था, ये चीज़ ध्यान देंगे आप लोग, ये यहाँ से मिलाना था, ठीक है, यहाँ से ये वाला पॉइंट जाता है। चलिए आप लोग समझ गए होंगे, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ आप देखिए सिक्स और जीरो, तो सिक्स और जीरो तो एक यहाँ पे हो गया और जीरो यहाँ पे हो गया, तो इसको जो है छः यहाँ पे हुआ, कोई दिक्कत नहीं। अब ये इसका पॉइंट यहाँ पे हो गया, ये वाला दोनों पॉइंट को मिला दीजिए आपस में, तो ये इस तरह से मिला दीजिए, तो कट पॉइंट हो गया। कट पॉइंट देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ये एक था और ये नीचे दो था, था ना, ये एक और दो था नीचे, तो इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, एक और दो हो जाएगा आंसर। चलिए ये इसी तरह से आप लोग को ग्राफ बोर्ड एग्जाम में भी बनाना है, तो इसी तरह से बना दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। थोड़ा सा ये लाइन मेरा गलत हो गया, यहाँ यहाँ से खींचना था इस लाइन को, ध्यान दीजिएगा, ये वाला लाइन ना इससे मिलाना था, कट पॉइंट यहाँ था इसका एक, यहाँ चार था, तो यहाँ यहाँ मिलाए थे लेकिन यहाँ गलती से खींचा गया, तो ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं सवाल, आगे सवाल क्या दे रखा है, ये देख लेते हैं बत्तीस नंबर सवाल। बत्तीस नंबर सवाल कह रहा है कि सिद्ध करे कि दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर है। बिल्कुल समझिएगा, यहाँ पे एक बार और क्वेश्चन रिपीट करते हैं हम। सिद्ध करें दो समरूप, मान लिया जाए ये दो समरूप त्रिभुज है, त्रिभुज समरूप किसको कहते हैं, एक है जैसे एक जैसी आकृति को समरूप बोलते हैं। ये त्रिभुज जो है ये समरूप त्रिभुज बना दिए, किसी को कोई दिक्कत नहीं। इसका नाम भी दे सकते हैं हम, यहाँ पे दे दिए ए बी सी और ये डी और ई और एफ। ध्यान से समझिएगा तभी इस सवाल को समझ पाइएगा। कह रहा सिद्ध करे कि दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात उनके संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होते हैं। तो क्लियर हो गया, तो हम लोग को सिद्ध करना है, ठीक है, इस चीज़ को। चलिए देखते हैं बत्तीस नंबर सवाल। दो समरूप त्रिभुज बना ही लिए, लिखेंगे यहाँ पे माना, माना त्रिभुज ए बी सी समरूप है किसके, त्रिभुज डी ई एफ, ठीक। उसके बाद सिद्ध क्या करना है देख लिया जाए। सिद्ध करना हम लोग को यहाँ पे एक चीज़ और देख लीजिए, क्या दे रखा है कि यदि दोनों समरूप त्रिभुज है, दोनों जो है समरूप त्रिभुज है, तो इसमें क्या करना होगा हम लोग को कि कोण ए बराबर क्या हो जाएगा, कोण ए बराबर हो जाएगा कोण डी, मतलब कोण ए जो है उसकी ये डी के बराबर होगा। उसी प्रकार से कोण बी बराबर क्या हो जाएगा, तो कहेंगे सर कोण ई। यदि कोण सी बराबर पूछा जाए तो समरूप त्रिभुज का जो है कोण बराबर होता है, सी बराबर एफ हो जाएगा, कोण एफ, ठीक है, क्लियर हो गया, कहीं कोई दिक्कत नहीं। इसको इक्वेशन एक कर लीजिए। तथा यदि कोण बराबर है तो एंगल भी इसका जो है क्या, ये दो, ये भी ए बी बराबर क्या होगा, डी ई हो जाएगा। यदि हम लिखते हैं यहाँ पे ए बी बटे डी ई बराबर हो जाएगा किसके, बी सी बटे ई एफ के होगा, बराबर हो जाएगा ए सी बटे डी एफ के। देख लीजिए ए बी बटे क्या हो जाएगा डी ई, उसी तरह बी सी बटे क्या हो जाएगा ई एफ, क्योंकि एंगल जो है बराबर है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे देख लीजिए कोण जो है दोनों सबका बराबर है, ए बराबर है डी के, बी बराबर है एफ के, तो इसी तरह से ए बी बटे क्या हो जाएगा A D, sorry D A D E, उसी तरह से बी सी बराबर क्या हो जाएगा ई एफ, उसी तरह ए सी बराबर क्या हो जाएगा डी एफ, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ रही बिल्कुल। इसको इक्वेशन हम थर्ड मान लिए, कोई दिक्कत। अब आता है सिद्ध क्या करना है, उस पर आते हैं थोड़ा सा। लिखा गया है सिद्ध करना है, क्या करना है सिद्ध, क्या करना है सिद्ध में देख लीजिए, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बटे का त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा बी सी स्क्वायर बटे कह रहा वर्गों का, तो इसलिए हम यहाँ पे वर्ग कर रहे हैं, ठीक है, ई एफ का स्क्वायर बी सी स्क्वायर बटे यहाँ पे ए सी का स्क्वायर बटे क्या हो जाएगा ए सी का बटे क्या है डी एफ का स्क्वायर बटे हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बटे डी ई का स्क्वायर, ये डी है और ये ई है, ठीक है। चलिए ये चीज़ समझ में आ गया। अब यहाँ पे हम कुछ रचना करते हैं, रचना क्यों करेंगे वो चीज़ हम आपको बाद में बताएंगे, ठीक है, अभी नहीं। यहाँ एम दे दिए और यहाँ पे एन दे दिए, क्यों रचना किए, इसमें कुछ ना कुछ तो हम मोटिफाइड के रचना किए। यहाँ पे ए बी ए एम जो है लंब डाल दिए, ठीक है, और डी एन जो है लंब डाल दिए, ठीक है। तो यहाँ पर रचना कर ली, क्यों किए वो आपको बाद में समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए रचना लिखेंगे, रचना क्या लिखे, ए से ए एम, इसी तरह बनाएंगे तभी नंबर मिलेगा, तथा डी से डी एन क्रमशः भुजा बी सी तथा ई एफ पर लंब डाला, लंब डाला डाला। प्रमाण क्यों, अब देख लीजिए प्रमाण में त्रिभुज ए बी सी का, ए बी सी का क्षेत्रफल जो होता है क्या होता है, एक बटे दो आधार गुने ऊंचाई, एक बटे दो गुने आधार गुने ऊंचाई होता है। तो यहाँ पे देखा जाए एक बटे दो क्या है, एक बटे दो दे दिए। अब इस त्रिभुज में देखिए, पहले वाले त्रिभुज में ए बी सी वाले में, इसमें देखिए आधार कौन सा है, तो आधार यहाँ पे देखेंगे तो क्या हो जाएगा, बी सी जो है आधार है, और ऊंचाई देखिए ऊंचाई मांग रहा है तो ऊंचाई हम ए एम दे दिए। तो इसी प्रकार से हम यहाँ पे लिखेंगे आधार जो है बी सी दे रखा है और ए एम जो है ऊंचाई दे रखा है, इसीलिए हमने वहाँ पे लंब डाला था, ठीक है। समझ में आ रही बात। यहाँ पे देख लिया जाए डी ई एफ का क्षेत्रफल, डी ई एफ का क्षेत्रफल देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे। तो देखा जाए वही होता है एक बटे दो आधार गुने ऊंचाई, तो एक बटे दो तो लिखेंगे ही, प्लस इसमें क्या हो जाएगा, इस त्रिभुज में देखिए ई एफ आधार हो जाएगा और डी एन क्या हो जाएगा, ऊंचाई हो जाएगा। देखिए ई एफ आधार हो जाएगा, डी एन ऊंचाई हो गया। तो दोनों त्रिभुज का हम क्षेत्रफल निकाल लिए, लिखेंगे यहाँ पे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर बटे त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल बराबर हो जाता है एक बटे दो गुने बी सी गुने ए एम बटे का है एक बटे दो गुने ई एफ गुने डी एन जो निकाले अभी। तो एक बटे दो एक बटे दो खत्म हो गया, तो बच गया यहाँ पे क्या, बी सी गुने ए एम बटे क्या बच गया है, ई एफ गुने डी एन, डी एन बच गया। इसको इक्वेशन हमने थर्ड रख लिया, कहीं कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए एक पेज तो खत्म हो, तो यहाँ तक आप लोग समझ गए, इक्वेशन थर्ड तक हम निकालिए। चलिए एक पेज खत्म हो गया, दूसरे पेज को लेते हैं और यहाँ से आप लोग को समझाने की कोशिश करते हैं। चलिए देख लेते हैं। अब जो है यहाँ तक तीन इक्वेशन तक आप लोग समझ ही गए होंगे। तो लिखिए अब क्या करना है, अब त्रिभुज ए एम बी तथा त्रिभुज डी एन ई। अब देखिए ये त्रिभुज कहाँ से आया, ए एम बी त्रिभुज, और इसमें देखिए ए डी एन ई त्रिभुज, ये वाला है ना जो कि मैंने रचना से रचा था। चलिए देखते हैं, इस त्रिभुज में देखेंगे कोण बी जो है बराबर है कोण ई के। क्यों है सर? क्योंकि इक्वेशन एक जो हम पहले निकाले थे उसमें बताए थे समरूप त्रिभुज का जो कोण होते हैं बराबर होते हैं एंगल जो। तो यहाँ पे देखिए कोण बी बराबर कोण ई लिखे थे इक्वेशन एक में, तो जी सर इक्वेशन एक से। साथ ही हम एक बात और भी जानते हैं, क्या जानते हैं, कोण एम बराबर होगा कोण एन का, क्योंकि दोनों जो है नब्बे डिग्री का कोण है, इसलिए। क्लियर हो गया बात जी सर। इस तरह से दो कोण जो है बराबर है, तो इसमें लिखेंगे कोण कोण समरूपता से, कोण कोण समरूपता से, बिल्कुल एक एक बात क्लियर हो जाएगा, ठीक है, समरूपता से। अब देखिए कोण त्रिभुज ए, सॉरी त्रिभुज ए एम बी समरूप त्रिभुज डी एन ई है, ठीक है। तो इस तरह से जब ये समरूप है दोनों त्रिभुज, यहाँ पे कौन कौन समरूपता से बता ही दिए हैं, तो इसमें क्या हो जाएगा, ए एम, ए एम बटे त्रिभुज, देखिए त्रिभुज ए एम बटे क्या हो जाएगा, ए एम बटे डी एन होगा, वो वाला त्रिभुज का जी सर होगा, बराबर B C, B C, B C बटे क्या हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे बी और सी, बी सी बटे क्या हो जाएगा, ई एफ हो जाएगा, ई एफ। इसको इक्वेशन तीन तक हो गया था तो ये चौथा इक्वेशन होगा, ठीक है, ये चौथा इक्वेशन। तो आइए यहाँ पे एक चीज़ समझते हैं, ए एम बटे डी एन जो है, ए एम बटे डी एन, ए एम बटे डी एन बराबर जो है क्या लिख सकते हैं, लिखे हैं बी सी बटे ई एफ लिखे हैं ना। अब देखिए यहाँ पे समीकरण ए एम बटे डी एन का समीकरण तीन में रखने पर, अब क्यों रखेंगे देख लीजिए, रखने पर देखिए समीकरण तीन आपको दिखाते हैं, समीकरण तीन यहाँ पे है, देखिए थोड़ा सा लॉन्ग हिसाब हो गया इसलिए समीकरण तीन देख रहे हैं यहाँ पे ए एम बटे डी एन है, तो एम बटे डी एन, डी एन है तो यहाँ पे ए एम बटे डी एम, डी एन बराबर बी सी बटे ई एफ लिख सकते हैं, तो कहेंगे सर जी बिल्कुल लिख सकते हैं क्योंकि समीकरण तीन निकाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से वही बात दोहराएंगे, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बिल्कुल आसान है, अब त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा बी सी और ई एफ का क्षेत्रफल ए एम बटे डी एन। समीकरण चार, तो बी सी बटे ई एफ, बी सी बटे ई एफ, ठीक है, गुने क्या हो जाएगा, फिर यहाँ पे ए एम बटे डी एन, तो एम बटे डी एन जो ए एम बटे डी एन बराबर हम यहाँ पे क्या निकाले, बी सी बटे ई एफ निकाले हैं, तो क्या आप बताइए ए एम बटे डी एन के जगह पे बी सी बटे ई एफ रख सकते हैं, तो जी सर बी सी बटे ई एफ रख सकते हैं, ठीक है, लिख दिए। तो अब यहाँ पे देखिए बी सी बी सी गुना होगा तो क्या हो जाएगा, बी सी का स्क्वायर हो जाएगा बटे ई एफ का स्क्वायर हो जाएगा। यही चीज़ हम लोग को निकालना था। चलिए देखिए सिद्ध करने के लिए क्या बोल रहा था, यहाँ देखिए B C square, B C square बटे ई एफ का स्क्वायर है, तो ये निकल गया, एक निकल गया। उसी तरह ए सी स्क्वायर और बटे डी एफ का स्क्वायर निकाल सकते हैं। तो लिखेंगे यहाँ पे एक, एक निकाल ही दिए हैं, तो लिखेंगे तो समीकरण तीन से इसी प्रकार से क्या होगा, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, बी सी स्क्वायर बटे, इतने तक आप बोर्ड एग्जाम में दिए सवाल आ जाए तो आप इसी प्रकार से लिख सकते हैं। एगो सिद्ध कर दिए जी, तो सभी को सिद्ध कर देंगे।
उसी इसी प्रकार से आप लोग लिख देंगे सिर्फ, तो हो जाएगा। लिख दीजिए यहाँ पे प्रूफ्ड, यही प्रूफ्ड करने के लिए बोल रहा था ना बाबू, तो हमने प्रूफ्ड कर दिया। थोड़ा सा कुछ बच्चे का इस इसमें जो है थोड़ा इंटरेस्ट नहीं रहता, बहुत सारे बच्चे का ये रचना वाला चैप्टर में इंटरेस्ट नहीं रहता, ठीक है। चलिए इससे मज़ेदार सवाल को और देख लेते हैं, बहुत सारे मज़ेदार सवाल है जो कि बहुत अच्छा लगेगा आपको। चलिए देखते हैं नेक्स्ट सवाल। तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं तैंतीस नंबर सवाल, बिल्कुल मज़ेदार सवाल है, एकदम झकास सवाल, ये सवाल तो पूछा ही जाता है, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है sine theta plus cos theta बटे का है sine theta minus cos theta plus है sine theta minus cos theta बटे का है sine theta plus cos theta बराबर है दो बटे one minus two cos square theta, यही दे रखा है ना। बिल्कुल आसान तरीका इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, यहाँ पर सवाल लिख लिए हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगे इसलिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये साइड जो जानते हैं आप लोग को पता है एल एच एस साइड हो गया और ये आर एच एस साइड हो गया, ठीक है। तो एल एच एस साइड से लेते हैं, प्रूव करने वाला सवाल में एल एच एस साइड से आप लोग ले सकते हैं, किसी भी साइड से आप लोग को सॉल्व करने का मन है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लिख लिया, उसके बाद लिखेंगे sine theta plus cos theta जो दे रखा है, सेम हिसाब हिसाब को आपको उतार लेना है जैसे दे रखा है, सिर्फ बराबर वाले साइड इधर छोड़ देंगे, प्लस साइन थीटा, सॉरी ये थीटा लिखते हैं, ठीक है, आप लोग समझ जाएंगे, sine theta plus cos theta, यही दे रखा है ना। चलिए बाबू बचपन में पढ़े होंगे भिन्न का जोड़, पढ़े हैं ना, बस समझ लीजिए सर भिन्न का जोड़ ही कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे भिन्न का जोड़ ही करेंगे। चलिए देख लेते हैं, इसका दोनों का एलसीएम लेते हैं, नहीं होता एलसीएम तो क्या करते हैं, गुना कर देते हैं ना। चलिए यहाँ पे भी गुना हम लिख दीजिए, sine theta minus cos theta गुने sine theta plus cos theta, नहीं गुना हो रहा है तो गुना में लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए मजे की बात, यहाँ से इसको भाग देते हैं, जो भागफल आता है ऊपर वाले को गुना कर देते हैं, ठीक है। Sine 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 theta minus cos theta, sine theta minus cos theta खत्म हो गया, भाग देंगे तो बच गया क्या, sine theta plus cos theta, यहाँ पे भी sine theta plus cos theta. चलिए इसको क्या करेंगे, लिख देंगे साइन थीटा का स्क्वायर हो जाएगा प्लस कॉस थीटा का स्क्वायर हो जाएगा, तो इसलिए हम लोग यहाँ पे एक ही बात में ऐसे लिख सकते हैं, होल स्क्वायर कर देते हैं, दोनों का स्क्वायर हो गया, दिक्कत नहीं ना, नहीं। Sine theta plus cos theta, यहाँ पे भी sine theta plus cos theta, दोनों में भाग दिए, ये दोनों कट गया, ये कट गया, बच गया ये, ऊपर वाले इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो फिर उसी तरह से कितना ये सब चीज़ बताएं आप लोग को, कोई दिक्कत नहीं। चलिए कोई दिक्कत नहीं, समझ गए, समझ गए सर। आइए थोड़ा सा इसको हम लोग हल कर लेते हैं। हल करेंगे कैसे, देख लो बाबू, ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा इसलिए यहाँ पे हम बड़ा ही लाइन पहले से खींच लेते हैं यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। हमको पता है बड़ा हो जाएगा, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर पे तोड़ दीजिए, इसको तोड़ेंगे, लिखेंगे क्या, पहला जो होता है A plus B, A square मतलब साइन थीटा का square, sine square theta plus B square मतलब कॉस स्क्वायर थीटा प्लस क्या हो जाता है बाबू, टू ए बी, टू गुने साइन गुने साइन थीटा गुने क्या हो जाएगा टू ए बी, बी का मान कॉस। चलिए ठीक है, प्लस लगा है, प्लस लगाएंगे, यहाँ पे माइनस वाला फॉर्मूला आजमाएंगे, यहाँ पे लिखेंगे फिर साइन स्क्वायर थीटा प्लस होता है cos square theta, A square plus B square minus two A, A का मान कहता है साइन थीटा, बी का मान कहता है कॉस थीटा। चलिए बाबू दिख रहा होगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं। नीचे में देख लीजिए साइन साइन जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, माइनस यहाँ पे कॉस गुने कॉस होगा तो कॉस स्क्वायर हो जाएगा थीटा। क्यों हो गया देख लीजिए, ये प्लस माइनस माइनस हो गया, साइन गुने साइन साइन स्क्वायर, कॉस गुने कॉस स्क्वायर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए इसको हम लोग थोड़ा सा झाड़ते हैं, कहाँ झाड़ेंगे देख लिया जाए। ये देखिए प्लस में है टू मल्टी प्लस जो है plus two multiply sine theta multiply cos theta, यहाँ पे minus two sine theta multiply cos theta, तो ये दोनों ख़त्म कर दीजिए। यहाँ पे देखिए sine square theta plus cos square, sine square theta plus cos square theta, तो sine square theta plus cos square theta, तो क्या होता है sine square theta plus cos square theta बराबर, तो कहेंगे एक, यहाँ पे भी प्लस एक, ये हो गया, दोनों का मान आ गया। अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे जो है सेम उतार देंगे पहले, ठीक है, जो दे रखा है उसी को उतार दीजिए, sine square theta minus cos square theta, कोई दिक्कत नहीं सर, नहीं दिक्कत। चलिए ऊपर वाले को ऐड कर लीजिए, ऊपर वाले को ऐड कर लीजिए अब, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक फॉर्मूला है sine square theta plus cos square theta, ये अभी भी बताया एक होता है, ठीक है। उसी प्रकार से यदि हम लोग यहाँ पे लिखे, इसको हम लोग इस फॉर्म में भी तोड़ सकते हैं कि साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे देखिए साइन स्क्वायर थीटा बराबर ये एक है, बराबर किधर एक लिखे, प्लस है तो इधर भेज दीजिए तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। तो साइन स्क्वायर थीटा को हम लोग लिख सकते हैं क्या, one minus cos square theta लिख सकते हैं, जी सर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा है तो यहाँ पर लिख दीजिए one minus cos square theta, minus है कॉस स्क्वायर थीटा तो लिख दीजिए कॉस स्क्वायर थीटा। तो आप देख लीजिए एक चीज़ यहाँ पे क्लियर हो गया ना, जी सर क्लियर हो गया क्या। अब देखिए बटे का है दो बटे यहाँ देख लीजिए cos square theta minus cos square theta minus minus क्या हो जाएगा बाबू, प्लस हो जाएगा, यहाँ पे एक है ही तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो प्लस हो गया तो कि मतलब यहाँ पे भी साइन यहाँ पे भी साइन, दो गो कॉस है, दो गो कॉस है तो क्या दो कॉस लिख नहीं लिख सकते हैं, तो यहाँ माइनस का सिंबल है, plus plus minus minus plus, लेकिन होगा चिन्ह रहेगा माइनस एक, दो गो कॉस है दो गो कॉस जोड़ जाएगा, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे दो cos theta cos square theta, square है तो स्क्वायर थीटा। यही कह रहा था प्रूव करने के लिए। चलिए थोड़ा सा सवाल देख लीजिएगा तब समझ में आएगा। देखिए यही पे है ना प्रूव करने वाला one minus two cos square theta, तो यहाँ पे भी उसी तरह से निकल गया ना बाबू, बिल्कुल आसान था भाई। चलिए देखते हैं अगले सवाल को इसी तरह से। तीस नंबर सवाल में दे रखा है यहाँ पे, ध्यान से आप लोग देखिएगा, कह रहा है चौबीस सेंटीमीटर व्यास वाला एक लंबवृत्तीय बेलनाकार बर्तन में कुछ पानी है, ठीक है, इसमें साठ शंक्वाकार ठोस लोहे का एक कुछ टुकड़ा इस प्रकार डाल डाले गए हैं कि यह पानी में पूरी तरह डूब गया है, जबकि प्रत्येक के आधार का त्रिज्या जो है तीन सेंटीमीटर दे रखा और ऊंचाई दे रखा है शंकु का जीरो दशमलव जीरो फोर मीटर। तो पानी की वृद्धि को बताना है कि पानी में कितनी वृद्धि हुआ है, ठीक है। चलिए हम इसको हल करते हैं। आप लोग को सवाल समझ में आ गया होगा। चलिए आपको फिर से हम पिक्चर ड्रॉ करके समझा देते हैं। एक एक बेलनाकार है, एक कोई वस्तु है जो बेलनाकार है, तो सेम हम बेलनाकार यहाँ पिक्चर बना लेते हैं, ठीक है। ये बेलनाकार है और इसमें जो है पहले से कुछ पानी रखा हुआ था इसमें, ठीक है। इसमें तो इसका जो डी दे रखा है, व्यास दे रखा है, मतलब डी बराबर दे रखा है चौबीस सेंटीमीटर, क्लियर है। और यहाँ तक ये मान लिया जाए पानी भरा हुआ था। फिर उसमें कह रहा है कि साठ शंकुआकार डाला, तो ये जो है शंकुआकार कुछ इस तरह से होते हैं, साठ वो छोटे छोटे शंकुआकार ठोस, लोहा का ठोस डाला। तो पानी यदि कुछ पानी में कुछ डालेंगे तो पानी ऊपर आएगा ही आएगा। तो यही पूछ रहा है कितना आया, तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, इस शंकुआकार साठ शंकुआकार का आयतन ज्ञात कर लेंगे, साथ ही बेलना का आयतन ज्ञात कर लेंगे, तो हमको पता चल जाएगा दोनों में पहले इसमें कितना पानी था और साथ ही बढ़ा कितना। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो इसमें इधर हम लोग मान लेते हैं, इधर एच वन इसको मान लीजिए, ठीक है, और इधर जो बढ़ा मान लिया जाए ये यहाँ तक बढ़ गया, जल स्तर जो यहाँ तक बढ़ गया, इसको एच टू मान लीजिए। मतलब बहुत ईजी है, बनाने में कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, बेलन का जो त्रिज्या दे रखा है, बेलन का त्रिज्या, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ देखिए व्यास दे रखा है, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, तो चौबीस बटे क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, तो बारह हो गया, आर बाई टू होता है इसलिए, तो आर बराबर निकल के आ गया बारह, कोई दिक्कत नहीं। तथा शंकुआ का, तथा शंकु, शंकु का त्रिज्या देखिए, शंकु का त्रिज्या दे रखा है तीन सेंटीमीटर, यहाँ पे देखिए दे रखा है तीन सेंटीमीटर, ठीक, और हाइट दे रखा है जीरो दशमलव जीरो फोर सेंटीमीटर। क्लियर बात समझिएगा, ये, ये जो है मीटर में दे रखा है, ठीक है। इसको हम लोग क्या करते हैं, यहीं पे बदल लेते हैं, यदि मीटर में दे रखा है इसको सेंटीमीटर में बदल लीजिए, सेंटीमीटर में बदलेंगे तो मतलब इसको जीरो दशमलव जीरो फोर को जो है सौ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, सौ से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो यहाँ पे आ जाएगा फोर, ठीक है, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो फोर आ जाएगा, तो एच बराबर यहाँ निकल के आ गया फोर। तो अब देखिए पानी का जो है बढ़ाव हुआ ही है, आपको भी पता है किसी भी बर्तन में यदि कुछ डालेंगे तो पानी बढ़ेगा ही बढ़ेगा, पहले से पानी है तो। तो हम लोग क्या करते हैं, पानी का स्तर कितना बढ़ा, ये चीज़ दर्शाते हैं, पानी का स्तर में वृद्धि बराबर क्या हो जाएगा, एच वन ये वाला पहले पानी कितना था और माइनस कर देंगे एच टू से, यही हम लोग को ज्ञात करना है। तो नया जो आयतन बना मतलब नया जो बढ़ा तो पूरा आयतन निकलेगा, नया आयतन निकालना हम लोग को, ठीक है, कितना बढ़ा तो पता चल जाएगा नया आयतन। नया आयतन बराबर क्या हो जाएगा, ध्यान देना है, साठ शंकु का आयतन, शंकु का आयतन प्लस क्या हो जाएगा, एच वन वाले बेलन का आयतन, वाले बेलन का आयतन। चलिए यहाँ पे हम लिख दिए, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग समझ जाएंगे। चलिए आगे देख लेते हैं। तो नया आयतन बराबर क्या होता है, तो आयतन बराबर आप लोग को पता होगा पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो यहाँ पे एच टू लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे शंकु का आयतन तो मतलब साठ गुने एक बटे तीन, साठ को शंकु के एक बार निकाल लेते हैं, पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक। प्लस यहाँ पे है एच वाले बेलन का, तो यहाँ पे होता है pi r square H one ले लेते हैं, ठीक है, pi r square H one लिख लिए, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा आप लोग को समझने में। बेलन का आयतन बराबर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। चलिए आगे देख लेते हैं, यहाँ पे हम लोग क्या कर लेते हैं, पाई ये वाले इधर ले आते हैं, ठीक है, pi r square H two, ये जो प्लस में है तो बराबर की साइड में आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा एच वन। अब इधर लिख लीजिए इसको, साठ गुने एक बटे तीन अब पाई आर स्क्वायर एच. इतना लिखने के बाद आगे हम लोग करेंगे, आगे क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए पाई आर स्क्वायर जो है दोनों क्या रहा, कॉमन आ रहा है, दोनों को कॉमन में लिख लीजिए, पाइयो को लिख लीजिए और यो को लिख लीजिए, ठीक है, आर स्क्वायर है ही, तो यहाँ पे H two minus H one बच गया, जो कि हम लोग को ज्ञात भी करना है, बराबर है, बराबर दीजिए। आइए यहाँ पे साठ गुने एक बटे तीन गुने पाई का मान, पाई का मान यहाँ पे दे सकते हैं, तो पाई का मान नहीं देंगे फिलहाल। आर त्रिज्या का आर का मान कितना है यहाँ पे देख लीजिए, ऊपर पे इस शंकु का तीन सेंटीमीटर दे रखा था हिसाब में ही, तो यहाँ पे लिखेंगे तीन गुने तीन, और जो हाइट निकाले थे हम लोग चार निकाले थे, देख लिया जाए हाइट को भी, देखिए हाइट निकाले थे चार। चलिए आगे काट लेते हैं यहाँ पे कटम कुटी, तीन तीन खत्म। अब यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, देखिए, और यहाँ पे ये पाई है, ये पाई और ये पाई, ये वो ख़त्म हो गया। तब इधर मल्टीप्लाई कीजिएगा तो चार तिया बारह, बारह गुना साठ गुने बारह करेंगे तो सात सौ बीस हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग सात सौ बीस। चलिए कोई दिक्कत नहीं, समझ में आ गया। अब यहाँ पे आर स्क्वायर है तो इसका जो नया वाला का आर स्क्वायर दे रखा है, तो इसका पहले इस बेलन का आयत आर स्क्वायर दे रखा था, कितना निकाले थे हम लोग, बारह निकाले थे, बारह निकाले थे, तो मतलब है बारह का स्क्वायर। और एक बार और हम एक लाइन लिख लेते हैं ताकि आप लोग समझ जाइएगा। इस तरह से बारह का स्क्वायर दिया था ना जी, बेलन का आयतन त्रिज्या दे रखा था, डी बराबर दे रखा था ना चौबीस, हम लोग आर निकाले थे ना बारह। चलिए यहाँ पे दिक्कत समझने में कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। चौवालीस H two minus H one बराबर सात सौ बीस, फिर से एक लाइन, यहाँ पे हम लोग H two minus H one लिख लेते हैं। ये गुना में है तो इधर आके क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। एक सौ चौवालीस पचे सात सौ बीस, एक सौ चौवालीस पचे सात सौ बीस, तो यहाँ पे H two minus H one बराबर निकल के आ गया पाँच। तो ये जो है पानी का जो स्तर बढ़ा है, कितना बढ़ा है लिखेंगे यहाँ पे, पानी सेंटीमीटर, पानी का स्तर में वृद्धि पाँच सेंटीमीटर हुआ है। ठीक है, इतना लिख देंगे। ये हिसाब पूरा कंप्लीट हो गया, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। यदि हुआ होगा तो आप हमें कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए देख लेते हैं पैंतीस नंबर सवाल। पैंतीस नंबर सवाल में कह रहा है कि भूमि के एक बिंदु से 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर एक संचार मीनार तल एवं शिखर के उन्नयन कोण क्रमशः 45 डिग्री और 60 डिग्री के संचार मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। नहीं समझे? बिल्कुल समझाते हैं। देखिए थोड़ा गौर से समझिएगा। हम एक यहाँ पे बना लेते हैं, पिक्चर बना लें तब समझ में आएगा। तो यहाँ तक मीनार वाला हो गया। चलिए दूसरा जो है यहाँ तक, सबका पहले नाम देते हैं बाबू, टेंशन मत लेना, समझा देंगे। ठीक है, A B A A B C और ये डी रख देते हैं, और ये बीस सेंटीमीटर। अब समझ में आया? नहीं समझ में आया? समझ लो। भूमि से एक बिंदु 20 मीटर ऊंचा एक भवन का शिखर है, भवन का शिखर मतलब उचला है, ऊपरा हिस्सा है, उस पे लगा है एक संचार मीनार, एक संचार मीनार लगा है, एवं तल के साथ जो है, जमीन के साथ जो है उसका जो कोण बनता है वो कितना बनता है, सबसे पहले मीनार का बनता है 45 डिग्री, और दूसरा बार वो संचार मीनार जो है, संचार का जो है, संचार मीनार का जो है उसका जो शिखर है उसका उन्नयन कोण बनता है 60 डिग्री, मतलब ये बड़का वाला जो है 60 डिग्री का कोण बनता है। तो कह रहा है संचार मीनार की ऊंचाई ज्ञात करें, मतलब ई वाला जो है ऊंचाई ज्ञात करने के लिए बोल रहा है। बिल्कुल बात क्लियर हो गया। ठीक है, चलिए लिख लेते हैं यहाँ पे पैंतीस नंबर का सॉल्व करते हैं। लिखेंगे माना कि, माना कि बी डी एक भवन है, एक भवन है जिसकी ऊंचाई, जिसकी ऊंचाई क्या दे रखा है, 20 मीटर दे रखा है, तथा ए डी जो है ए और डी संचार मीनार है, ठीक है, तथा ऊंचाई ऊंचाई एच, ठीक है, समझ में आ रहा है बाबू? ठीक है, समझ गए। चलिए आगे देख लेते हैं। कोण डी सी बी बराबर 45 डिग्री है, ये भी कंफर्म कर लीजिए, तथा कोण ए सी बी बराबर 60 डिग्री है। यहाँ पे बाबू देखा जाए टेन पैंतालीस डिग्री होगा, क्योंकि यहाँ पे लंब दे रखा है, ज्ञात क्या करना, आधार ज्ञात करना, ई वाला साइड हम लोग को ज्ञात करना, ई वाला यहाँ पे ये मालूम है लेकिन ये मालूम नहीं है, तो देखते हैं। तो लिखेंगे टेन पैंतालीस डिग्री बराबर टेन बराबर क्या होता है, टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, नहीं जानते हैं तो हम लिख दिए, ठीक है। तो इस तरह क्या हो जाएगा, लंब क्या दे रखा है, लंब दे रखा है बी डी, बी डी और आधार क्या दे रखा है, बी सी दे रखा है। और टेन पैंतालीस डिग्री बराबर क्या होता है बाबू, तो कहेंगे सर एक होता है, बराबर बी डी का मान क्या दे रखा है, तो बी डी का मान दे रखा है बीस, बीस बटे, और आधार का मान क्या दे रखा है, कुछ नहीं दे रखा है, बी सी दे रखा है, ठीक है। एक है नीचे में कुछ नहीं है तो एक दे सकते हैं, ठीक है। चलिए बाय क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, बी गुने बी सी बराबर क्या हो जाएगा, बीस सेंटीमीटर। तो मेरे बाबू यहाँ पे निकल गया बी सी जो है बीस सेंटीमीटर ही निकल गया, मतलब आधार हम लोग को पता चल गया, आधार पता चल गया। आइए देख लेते हैं, टेन अब सिक्सटी डिग्री का, टेन सिक्सटी डिग्री बराबर वही होता है लंब बटे आधार होता है। तो लंब इसका क्या हो जाएगा, थोड़ा गौर फरमाइएगा, इस त्रिभुज में देखा जाए तो लंब क्या हो जाएगा, ए सी बी त्रिभुज में देखिए, ए बी सी में, ए बी सी त्रिभुज में देखेंगे तो लंब क्या हो जाएगा, इसका जो है लंब देखिए, हमको ए से बी और डी का वैल्यू मालूम है कितना है, बीस है, लेकिन साथ में क्या है ए डी भी है, तो उसको इस तरह लिखेंगे A D plus B D लिखेंगे, ठीक है, इसको A D plus B D लिखेंगे। तो यहाँ देख लिया जाए, साठ डिग्री का मान क्या होता है, रूट थ्री होता है। यहाँ पे पहले दर्शा लेते हैं, लंब क्या हो जाएगा, A D plus B D हो जाएगा बटे बी सी, आधार तो बी सी मालूम है, रूट थ्री। यहाँ पे रूट थ्री हो जाता है किसका, टेन सिक्सटी डिग्री का मान। तो यहाँ पे A D plus B D, B D का मान दे रखा है बीस, तो यहाँ पे लिख दीजिए ए डी हम लोग एच रखे थे ना, मान एच रखे थे, एच प्लस क्या लिख सकते हैं, बी डी, बी डी का मान कहते हैं बीस, तो बीस लिख दीजिए, या ए डी भी लिख सकते थे यहाँ पे अपने अनुसार। बी सी का मान दे रखा है बाबू, कहेंगे जी सर बी सी का मान दे रखा है बीस, अब ये तो जस्ट निकाले थे। चलिए नीचे में कुछ नहीं तो एक से मल्टी एक दे दीजिए, ठीक है। अब बाय क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। बाय क्रॉस मल्टीप्लाई करने का मतलब है यहाँ पे इसको इससे गुना करेंगे, इसको इससे गुना करेंगे तो एच प्लस हो जाएगा ट्वेंटी, इसको इससे गुना करेंगे तो बीस रूट तीन, बीस रूट तीन है ना हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत है। चलिए देख लेते हैं, यहाँ पे एच बराबर बीस रूट तीन और ये जो है प्लस में बराबर की साइड में भेज दीजिए तो ये हो जाएगा माइनस में, तो एच बराबर क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ भी बीस, यहाँ भी बीस, ऐसा करते हैं बीस को कॉमन ले लेते हैं तो बच गया क्या, रूट थ्री माइनस एक, यही आंसर हो जाएगा। एनसीईआरटी पैटर्न पे देखेंगे तो यही आप लोग को आंसर भी मिल जाएगा, ठीक है। इस तरह का सवाल दे रखा है एनसीईआरटी में। तो ये जो है पैंतीस नंबर का सवाल हो गया सॉल्व। देखते हैं हम लोग अगला सवाल क्या दे रखा है। छत्तीस नंबर सवाल, छत्तीस नंबर सवाल कह रहा है दो संख्याओं का वर्ग, वर्ग अंतर जो है पैंतालीस दे रखा है, छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या के चार गुनी है, तो दोनों संख्या ज्ञात कीजिए। तो बिल्कुल हम लोग ज्ञात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे देख लिया जाए, लिखेंगे क्या, बड़ी छोटी संख्या बात हो रहा है दो संख्याओं की, तो ऐसा करते हैं हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं छोटी संख्या, छोटी संख्या बराबर x मान लेते हैं तथा बड़ी संख्या बराबर जो है y मान लेते हैं। दूसरा यहाँ पे एक इक्वेशन निकल जाता है दो संख्याओं के वर्गों का अंतर, तो मतलब है यहाँ पे एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, एक्स सॉरी बड़ी संख्या है ना, तो बड़ी संख्या का अंतर, पहले तो बड़ी संख्या क्या माने वाई, तो y square minus x square बराबर दे रखा है पैंतालीस, क्योंकि बड़ी संख्या में छोटी संख्या घटाना है इसलिए यहाँ पे, तो ये हो गया इक्वेशन एक। फिर दूसरा यहाँ पे दे रखा है पुनः, पुनः क्या दे रखा है कि छोटी संख्या का वर्ग, जो छोटी संख्या का वर्ग है तो एक्स स्क्वायर हो गया, बड़ी संख्या के, बड़ी संख्या चार गुनी है तो यहाँ पे बराबर क्या हो जाएगा फोर वाई हो जाएगा। ये बात क्लियर हो गया, ये इक्वेशन हो गया क्या, सेकेंड ले लेते हैं, हाँ सेकेंड। तो यहाँ पे देखिए हम यदि इस इक्वेशन को जो दूसरा जो इक्वेशन निकला है दे रखा है, तो दोनों संख्या ज्ञात करना है, यहाँ पे ये भी कह रहा है ना, तो या यहाँ पे देखिए हम ये x का जो मान है इसमें पुट कर देते हैं समीकरण एक में, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे क्या, समीकरण एक में x स्क्वायर का मान रखने पर, कहीं कि वहाँ पे मान नहीं दे रखा है इसलिए रख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए कैसे, पहला इक्वेशन दे रखा है y square minus x square बराबर का पैंतालीस दे रखा है, ठीक है, यही दे रखा है डियर। तो चलिए देख लेते हैं, यहाँ पे वाई स्क्वायर लिखेंगे ही, माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर वाई बराबर का पैंतालीस इक्वल जीरो, सॉरी यहाँ पे इक्वल जीरो नहीं हुआ, चलिए यहाँ पे y square minus four y, ये प्लस में तो इधर ले आइए पैंतालीस को, अब बराबर के साइड इधर दे दीजिए जीरो, तो ये हो गया। अब इसको हम लोग थोड़ा सा सॉल्यूशन कर लेते हैं। कैसे सॉल्यूशन करेंगे, तोड़ के और जोड़ के, जो आप लोग को पहले हम सिखा चुके हैं, जोड़ने और घटाने पे ये जो है क्या होना चाहिए, फोर वाई आ जाना चाहिए किसी भी तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर लेते हैं देख लिया जाए, वाई स्क्वायर माइनस लिखते हैं क्या, Nine y plus five y. तो देखिए नाइन और minus nine y plus five y है ना, नाइन वाई और प्लस फाइव वाई, तो प्लस माइनस फोर वाई हो ही जाता है, साथ में नौ पच्चे पैंतालीस हो ही जाता है। तो ये चीज़ आप लोग जानते ही होंगे करने के लिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं। चलिए यहाँ पे हो गया पैंतालीस माइनस पैंतालीस इक्वल जीरो। आगे हम लोग ले लेते हैं कॉमन, कॉमन लेंगे क्या, वाई ही लेते हैं, वाई लिए तो यहाँ पे हो गया वाई, ठीक है, यहाँ पे क्या हो गया वाई माइनस क्या हो जाएगा नाइन ना, नाइन प्लस यहाँ पे देखिए प्लस फाइव यहाँ पे कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ पे बच जाएगा क्या वाई माइनस यहाँ पे नौ पचे पैंतालीस इक्वल जीरो। दोनों ये जो अब मिल जाए समझिएगा कि हमारा समीकरण जो है सही है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। चलिए क्लियर हो गया जी सर, क्लियर हो गया। चलिए एक घर वाला ले लेते हैं, एक बाहर वाला ले लेते हैं, वाई माइनस नाइन और एक घर वाला, एक बाहर वाला ना, तो वाई प्लस फाइव, दो निकल गया आराम से, कहीं कोई दिक्कत हुआ नहीं हुआ होगा, इक्वल जीरो। तो यहाँ पे देख लिया जाए तो यहाँ पे लिखेंगे जब, क्या लिखेंगे, जब y minus nine equal zero, तो y बराबर जो मान निकल जाता है प्लस नाइन निकल जाता है। सेकेंड, जब यहाँ पे लिखेंगे जब y plus five equal zero, तो y बराबर निकल जाता है माइनस फाइव। तो माइनस जो फाइव जो निकलता है वो मतलब मान्य नहीं होता, जो माइनस में निकल जाता है इक्वेशन में तो मान्य नहीं होता। तो मान्य क्या होगा, y वाला, ये वाला मान्य होगा। तो अब बात आता है यहाँ पे कि देखिए समझने वाली बात आता है कि जब हमने y का मान निकाल लिया, मतलब बड़ी संख्या हमने निकाल लिया, तो छोटी संख्या भी निकाल सकते हैं ना, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। तो कैसे, देखिए y का मान निकल गया, तो देखिए पुनः जो दे रखा था यहाँ पे इक्वेशन दूसरा में, दूसरा में y का मान रख दीजिए, समीकरण दूसरा में y का मान रखने पे, बिल्कुल समझिएगा, रखने पर देखिए क्वेश्चन दूसरा जो रखे थे एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई था, तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, नौ क्या चार गुने नौ हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बराबर हो गया क्या छत्तीस हो गया। इधर स्क्वायर है तो इधर भेज दीजिए स्क्वायर को, तो एक्स बराबर निकल जाएगा रूट छत्तीस, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे रूट छत्तीस को बाहर निकालेंगे, उसका वर्गमूल करेंगे तो क्या हो जाएगा छः हो जाएगा। तो एक्स बराबर क्या हो गया छः निकल के आ गया, और y बराबर क्या निकल के आ गया तो नौ निकल के आ गया। तो इसमें से आप बताइए बड़ी संख्या कौन सा है, तो बड़ी संख्या जो हमने माना था y को माना था, ये बड़ी संख्या हो गया, ये छोटी संख्या हो गया, तो बिल्कुल ये क्लियर हो गया, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। तो चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं क्या दे रखा है। देखिए अब हम आपको बताते हैं सैंतीस नंबर सवाल। देखिए सैंतीस नंबर सवाल जो है, मेरे पास स्केल ड्राइवर वगैरह जो है दूसरिया वगैरह कुछ है नहीं फिलहाल, इसलिए सैंतीस नंबर सवाल में प्रॉब्लम हुआ, लेकिन टेंशन लेने की बात नहीं है, हम आपको समझा देते हैं। ठीक है, सैंतीस नंबर सवाल को बिल्कुल समझ जाइएगा। देखिए सैंतीस नंबर सवाल में कह रहा है सात दशमलव छः सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड खींचना है। ठीक है, इस रेखाखंड पर एक ऐसी बिंदु ए ज्ञात करें जो इस रेखाखंड को पाँच अनुपात आठ के अनु पाँच अनुपात आठ में बराबर भाग में बांट दे। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम ये भी बनाए हैं, इसे बना दिए आप लोग को समझाने के लिए। ठीक है, ये सैंतीस नंबर का देख लिया जाए। देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे सवाल में क्या कह रहा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। सवाल में जो कह रहा था, क्या कह रहा था, यहाँ कहाँ गया सवाल, हाँ यहाँ पे कह रहा पाँच सात दशमलव छः, ये जो रेखा एक रेखा खींच दीजिए सात दशमलव छः को, ठीक है। उसके बाद जो अनुपात दे रखा है, कितने बराबर भाग में अनुपात दे रखा है, तो पाँच अनुपात आठ में बांटना है, तो पाँच आठ जोड़ देना है, कितना हो जाता है तेरह, तेरह। उसके बाद यहाँ से एक रेखा जो एक खींचे हैं, इसका नाम दे दिए ए बी, ठीक है, सात दशमलव छः ये रेखा खींचे, कितना खींचे हैं सात दशमलव छः। उसके बाद यदि यहाँ से स्केल घुमाइएगा, सीधा खींचिएगा तो कितना होगा, नब्बे डिग्री का होगा। तो न्यून कोण खींचना है, मतलब नब्बे डिग्री से कोण खींचना है, इस तरह से यहाँ से खींच देंगे तो नब्बे डिग्री का कोण हो गया। साथ ही आप लोग को इसको, ये जो रेखा खींचे आप न्यून कोण वाला, इसको बराबर बराबर हिस्सा में बांटना है, मतलब इसको तेरह हिस्सा में बांट दीजिएगा, ठीक है। क्लियर क्लियर समझते रहिए, तेरह हिस्सा में बांट दिए हम यहाँ पे ऐसे कलम से बांट दिए, आप लोग स्केल जो डिवाइडर होता है दो सुइया वाला, उससे बांट दीजिएगा, ठीक है, बराबर बराबर हिस्सा में। तेरह हिस्सा में बांटने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से जो तेरह आएगा इस पे नाम लिख दीजिएगा A one, A two, A three, A four, A five, ये तेरह जो आएगा इसको बी से मिला देना है। बी से मिलाने के बाद यहाँ पे चाप रखना और चाप से इस कोण को माप लेना है, ठीक है। यहाँ से इतना दूर इसको काट लीजिएगा। उसी चाप से उसी चाप से फिर आप पाँच पे रखेंगे और पाँच पे रख के इसको दो बराबर भाग में इस तरह से घुमा देंगे, चांद जैसे घुमाए ना इस तरह घुमा देना है। उसके बाद पाँच पे रख के स्केल, और उसके बाद क्या करना है, इससे एक रेखा जो यहाँ पे कटेगा, ये जो कट पॉइंट है इसको पाँच से मिला देना है। मिलाने के बाद जो इधर लिख दीजिए पाँच और इधर लिख दीजिए आठ, और इधर नापेंगे तो पाँच होगा, इधर नापेंगे तो आठ होगा। ये पाँच अनुपात आठ में विभाजित हो गया। तो टोटल बात आप लोग को समझ में आ गया होगा अच्छी तरह से। आप लोग एक बार जरूर ट्राई करो यार, ट्राई करने में क्या जाता है। चलिए देख लेते हैं हम लोग अंतिम सवाल, अड़तीस नंबर सवाल। नंबर सवाल इसी तरह कह रहा अकबर और रोहन का जो मासिक आय जो है, उसका जो मासिक आय जो है वो है नौ अनुपात सात, मतलब इतना कमाता है। उनके खर्चों का अनुपात जो है, मतलब व्यय करता है, मतलब खर्च करता है चार अनुपात तीन। तो प्रत्येक व्यक्ति प्रति महीना जो है पाँच हजार रुपया बचा भी लेता है, ठीक है। और उसकी मासिक आय क्या होगी, तो मासिक आय पूछ रहा है, तो बिल्कुल ईजी है, आसान है। तो यहाँ पर देखिए बच्चे, हम शॉर्टकट में इसको सॉल्व करते हैं, आप लोग को समझाने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे, क्या लिखेंगे, वही बात, माना कि, माना कि आय आय का अनुपात अनुपात क्या मान लेते हैं, देखिए एक अलग अलग मानने से फायदा है कि डायरेक्ट यहीं पे नाइन एक्स अनुपात सेवन एक्स मान लिया, आय को हमने एक्स मान लिया और व्यय, व्यय का मतलब हो गया खर्च जो करता है उसका अनुपात हम लोग मान लेते हैं फोर वाई अनुपात थ्री वाई। कोई दिक्कत किसी को नहीं हुआ होगा क्योंकि हमने ऊपर एक लाइन लिखना पड़ता, दो लाइन कि आय बराबर एक्स, आय बराबर वाई, सो आय का, आय का अनुपात मानेंगे हम लोग एक्स और वाई का अनुपात मानेंगे वाई, तो इससे अच्छा डायरेक्ट यहीं पे चिपका दिए, कोई दिक्कत नहीं किसी को। चलिए अब आते हैं थोड़ा सा सवाल पे। सवाल जो है, पहला व्यक्ति जो खर्च करता है वो नौ एक्स रुपया खर्च करता है, मतलब उसका जो है मासिक आय जो है नाइन एक्स है, और उसके बाद उसने खर्च कितना करता है, मतलब माइनस करता है कितना, उसमें से खर्च कितना करता है, कमाता है नौ एक्स और उड़ाता है कितना चार वाई, और तब फिर भी वो बचा लेता है कितना पाँच हज़ार रुपया। समीकरण एक क्लियर हो गया प्रश्न से, यहाँ पर लिख दीजिएगा आप लोग प्रश्न से, ठीक। अब दूसरी बात यहाँ पे देख लो मेरे भाई कि दूसरी, दूसरा बंदा जो है ये सेवन एक्स है, तो सेवन एक्स और वो उड़ाता कितना है, ये खर्च कितना करता है थ्री वाई, और बचा लेता है कितना, ये कितना बचा लेता है पाँच हज़ार, दोनों एक ही तरह बचाता है। क्लियर हो गया मेरे भाई, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा क्योंकि मैंने यहाँ पे सर, सारा बात क्लियर कर दिया। ये दूसरा बंदा जो है सात रुपया कमाता है तो तीन रुपया उड़ाता है, पहला बंदा जो है नौ रुपया कमाता है और चार रुपया उड़ाता है, कोई दिक्कत नहीं। ये इक्वेशन समझ में आ रही है, इक्वेशन मैंने निकाल लिया। अब तो आप लोग को पता ही होगा क्या करना है। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, इसमें इक्वेशन में हम लोग को काटना पड़ेगा, तो काट एक को एक ना एक्स का या वाई का मान निकालना होगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, किसी एक को मिला लेते हैं। तो पहला इक्वेशन में हम लोग तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे और दूसरा इक्वेशन में हम लोग चार से मल्टीप्लाई कर देंगे। लिखेंगे यहाँ पे समीकरण एक, एक गुने तीन तथा समीकरण दो गुने चार करने पर, ठीक है, यहाँ पे लिख दिए करने पर। आइए आगे देख लेते हैं, आगे क्या करेंगे, गुणा कीजिए नौ तीय सत्ताईस एक्स, ठीक है, पूरा मल्टीप्लाई कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। नौ तीय सत्ताईस एक्स माइनस चार तीय बारह वाई बराबर पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, पंद्रह पे तीन जीरो। चलिए आगे देख लेते हैं, सात चौके अट्ठाईस एक्स माइनस चार तीय बारह वाई बराबर चार पंचे बीस हज़ार ठीक है, ये क्लियर हो गया बीस हज़ार। अब यहाँ पे कर लेते हैं, इसको देख लेते हैं क्या होता है। जहाँ प्लस रहेगा वहाँ माइनस, जहाँ माइनस रहेगा वहाँ प्लस, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे प्लस, यहाँ पे माइनस। ये देखिए यहाँ पे निकल जाता है, एक्स निकल जाता है ना मेरे भाई, एक्स निकल जाता है, कटेगा नहीं, ये कट जाएगा, ये कट जाएगा और बच जाएगा यहाँ पे। यहाँ पे देख लीजिए माइनस होगा तो ये जो है प्लस ये काम नहीं करेगा, यहाँ पे माइनस प्लस माइनस माइनस, और पंद्रह हज़ार में बीस हज़ार घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस पाँच हज़ार हो जाएगा, हो जाएगा पाँच हज़ार। और ये जो है एक्स बराबर निकल गया माइनस पाँच हज़ार। तो यहाँ पे माइनस ये भी रहता है तो ये भी तो माइनस सेम है, तो माइनस माइनस ख़त्म कर दीजिए, ये भी तो माइनस में ही निकला था इसलिए ख़त्म कर दिए, टेंशन ही ख़त्म है। आगे देख लीजिए, आगे क्या करते हैं, तो एक्स बराबर निकल गया हमको पाँच हज़ार रुपये, तो ये एक्स बराबर हो गया। तो अब हम इसी समी किसी समीकरण में एक्स बराबर मान रख देते हैं, लिख देते हैं समीकरण एक में या दो में जिसमें भी हो, एक में x का मान रखने मान रखने पर। तो क्या करते हैं यहाँ पे देख लिया जाए, पहला समीकरण जो दे रखा है nine x minus four y बराबर पाँच हज़ार। तो यहाँ पे देखिए नौ गुने करेंगे, x का मान है पाँच हज़ार रुपया, तो पाँच हज़ार माइनस फोर वाई बराबर पाँच हज़ार। ठीक है मेरे भाई, देख लेना सब चीज़। ठीक है, नौ पचे पैंतालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार माइनस फोर वाई बराबर पाँच हज़ार। ठीक, क्लियर हो गया। अब देखो भाई यहाँ पे करना क्या है, मेरे को भी पता है आपको भी पता है, ये माइनस फोर वाई जो है इधर ही रह जाएगा, इसको इस साइड भेज देंगे। तो यहाँ पे है पाँच हज़ार, पाँच हज़ार और ये प्लस है तो इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, तो माइनस का पैंतालीस हज़ार। ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। अब आ जाओ यहाँ पे माइनस फोर वाई बराबर, इसको जो है हम लोग माइनस कर लेते हैं, माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, चालीस हज़ार हो जाएगा। यहाँ आप देख लो चालीस हज़ार हो जाएगा, तो ये माइनस माइनस हो जाएगा ख़त्म, माइनस में ही आया था चालीस हज़ार। अब आगे क्या कर लेते हैं, फोर वाई बराबर लिख लेते हैं, इधर है चालीस हज़ार, चालीस हज़ार बटे ये चार को इस साइड भेज दीजिए, इस चार को इस साइड भेजिएगा तो ये इधर आ जाएगा, तो y बराबर क्या निकल जाएगा, दस चौके चालीस, तो मतलब है दस हज़ार। तो यहाँ आप लिखेंगे दस हज़ार, दस हज़ार, ठीक है, दस पे तीन जीरो दे देना, तो ये हो गया। तो मतलब है जो लड़का जो है जिसको हमने पूरा चीज़ इसमें क्लियर कर दिया, किसी को कोई दिक्कत हुआ होगा तो नहीं हुआ होगा, जो कि अकबर का आया है, मान सकते थे वहाँ पे अकबर का आय, बीरबल का आय। अकबर का आय जो पहला लड़का था उसका जो है हो जाएगा कितने, पैंतालीस हज़ार रुपया, क्योंकि उसका दो गुना है। एक बार आप सवाल की ओर चलिए, देखिए ऐसे नहीं बनेगा, सवाल पे आइए, सवाल का जवाब देख लीजिए, सवाल पे आइए, सवाल का जवाब मिल जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे सवाल कह रहा था तो दोनों का मासिक आय बताइए, ठीक है, ये नहीं कह रहा था। तो अकबर और रोहन का मासिक अनुपात जो है इतना दे रखा है, तो ये तो दोनों क्लियर हो गया, ये लड़का इतना कमाता है, इतना कमाता है, ठीक है। ये तो दोनों का आय दे रखा था, तो यहाँ पे हमने ज्ञात कर लिया एक्स और वाई। तो उसी तरह से नौ का अनुपात दे रखा था, तो एक्स का मान निकाले थे हम लोग कितना, एक्स का मान हम लोग निकाले थे यहाँ पर देख लीजिए पाँच हज़ार, तो एक्स का मान पाँच हज़ार, तो यहाँ पर निकल गया पैंतालीस हज़ार रुपया। कौन कमाता है, अकबर कमाता है, अकबर, ठीक है, ये लिख लेना होगा, ठीक है। और उसके बाद रोहन का आय, रोहन का आय, तो रोहन का आय के लिए हम लोग जानते थे सात गुने पाँच क्यों होगा ना, क्योंकि रोहन का आय जो है सात था। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मेरे भाई, यहाँ पर देख लो, ठीक है, ये पाँच हज़ार, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा पैंतीस हज़ार, ये हो गया, ये रोहन का आय हो गया। और ये इसका अकबर जो ज़्यादा खर्चा भी करता था और उड़ाता भी था, तो वो पैंतालीस हज़ार रुपया कमाता भी था। ये बंदा जो है इतना पैंतीस हज़ार रुपया कमाता ही था। तो बिल्कुल ये सारी बात आप लोग को क्लियर हो गया होगा। फ्रेंड्स, यदि आप लोग चाहते हैं कि इसी तरह के वीडियो हम और भी लाएं तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके आप भी हमारे एक मेंबर बन सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो मिलते हैं एक नई वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।